So what's up guys I am back on my channel Zara Innovativeness So today's video मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि मैंने अपने पुराने स्टोल से एक बढ़िया सा कप्तान बनाया है जिसमें मैंने थोड़ा सा क्रियेटिवनेस की है लाइक मैंने इसके नीचे जो पैंड बनाई है वो मैंने मेरे तरीके से थोड़ा अलग डिजाइन किया है होप सो कि आप लोगों को पसंद आए आप लोगों को अच्छी लगे अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज उसे लाइक कीजेगा, शेयर कीजेगा, सब्सक्राइब भी कीजेगा, ठीक है, और हमें और भी कुछ लगेगा, हमें से जैसे लेस लगेगी, क्योंकि हमें पैंड में लेस का यूज है, तो इसले मैंने ले कार्या कार्ण ये लिए सब्सक्राइब करा दिए रटार, हमें पैंड देखिए, आप देख सकते हैं ने हमारा कफटान लुग रेडी हो चुका है, देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है, जो कि मैंने अपने स्टोर से बनाया है कफटान, और पैंड में एपने अटन ल जो लेस में आप लोगों को बताई थी, वे उपन्हें नीचे साइड में यूज की है, फ्रिल बना कर, तो आप ऐसी भी पैंड बना सकते हैं, और लेस का यूजिव आप इससाइडों में भी कर सते हैं, ये ये यूजिव भी घिया है, पैंड शिर्फन्हें लोगों तो अब मैंने चीज बनाये इसको थोड़ा सक क्रियेटिव करने के लिए वो भी मैं आप लगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ तो गाइस मैंने नेकलेस बनाया है अपने एक अपतान के कलर का ये ब्राउं डार्ण रेडिश टाइप में है वैसे ही मैंने मूती का यूज करके पर्ल्स का यूज करके मैंने एक नेकलेस बनाया है इसका भी वीडियो मैंने बनाया है लेकिन अभी तक मैंने अपलोड नहीं किया है अगर आप इसका वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंस में बताइएगा मैं जरूर आपको बताऊंगी कि यह मैंने कैसे बनाया है तो मैं इसको पहनाती हूँ हम देखते कैसा लगता है यह पहनने के बाद होप सो अच्छा ही लगे सो गाइस देखिए हमारा कंप्लीट लुक जो है वो रेडी हो गया है दोरी भी है इसकी बहुत प्यारी सी तो आप डोरी लगा सकते हैं बैंड भी मिलते हैं वो भी लगा सकते हैं और नेकलेस इसके साथ आप यहरिंग भी बनाना चाहें तो वो भी बना सकते हैं ताकि आप कंप्लीट लुक में रेडी हो जाएं थैंक्यू सो माच कि बहुत आप काना सकते हैं